chattisgarh के पूर्व उप मुख्यमंत्री एवं कांग्रेस नेता टीएस सिंहदेव ने दंतेवाड़ा बीजापुर सीमा पर जंगल में सुरक्षा बलों और नक्सलियों के बीच हुई मुठभेड़ में नौ नक्सलियों के मारे जाने पर कहा, ये हमारी पुलिस और अर्धसैनिक बलों द्वारा की जा रही लगातार निगरानी का नतीजा है। सरकार पिछले सालों से इस गंभीर समस्या का सामना कर रही है, लेकिन धीरे धीरे उसे इसमें सफलता मिल रही है। कल एक बड़ा ऑपरेशन चलाया गया जिसमें नौ नक्सलियों के शव बरामद किए गए। अभी भी तलाश जारी है।
इसमें एक सतत निगरानी हमारे पुलिस बल और अर्धसैनिक बल मिलकर कर रहे हैं, ये उसका परिणाम है। विगत वर्षों से सरकारें इस गंभीर समस्या से जूझ रही है और धीरे धीरे सफलता भी मिलती चली जा रही है। chattisgarh बना तो आप ये सोचे कि पाँच बटालियन तैनात थी chattisgarh में, आज साठ से ज्यादा बटालियन तैनात है। तो समय के साथ 2000 में chattisgarh का गठन हुआ, एक नवंबर 2000, और वहाँ से आज हम 3 सितंबर 2024 में हैं। इस दरमियान सिक्योरिटी फोर्सेस को भी बढ़ाने की स्थिति बनी और योजनाबद्ध तरीके से जो काम हो रहा है तो बहुत गंभीर समस्या से जूझते हुए एक आज बड़ा बड़ा ऑपरेशन हुआ है, जिसमें मेरी जानकारी में भी करीब नौ नक्सलाइट्स के शरीर पाए गए हैं और सर्चिंग अभी चल रही है। बरसात का समय रहता है तो सामान्य रूप से बरसात के समय में फोर्सेस की भी गतिविधि नहीं रहती है, एक शून्य सी स्थिति रहती है, एक वैक्यूम सा बना रहता है। और आज भी जो मुझे जानकारी मिली, बारिश होते हुए में भी फोर्सेस ने ये जिम्मेदारी निभाई और नौ नक्सलाइट्स को मार गिराने में सफलता मिली है। अभी सर्च चल रहा है।